अभी एक कुमार का फोन आया था तो, उसके साथ जो बात हुई वो सुनाते हूं तो कुमार है, बाबा का बच्चा है, बाबा को जानता है, पहचानता है, है ना? तो पीछे फोन किया, तो मुझे कहता की, आफिस में जॉब करता हूं तो ऐसा कोई खास ट्रेस भी नहीं है अफिस में ऐसा नहीं है कि कोई बहुत काम है, या ऐसा प्रेशर है, जो बहुत अनियूश्वल है, ऐसा कुछ नहीं लेकिन अंदर अंदर ना, ऐसा लगता है, जैसे घबराहट होती रहती है तो काम आने से पहले सोचने लगता हूं, कोई भारी काम ना दे दे, अभी कहीं और जाने का ओर्डर ना दे दे, किसी और साइट पे मुझे पोस्त ना कर दे तो ऐसे सारे दिन एक mild inner stress अंदर चलता रहता है तो मैंने उसको पूछा, अमरितवेला करते हो, कहता है नहीं, अमरितवेला तो नहीं हो पाता है तो मैंने का नहीं हो पाता है, नहीं करते हो बोलो, तो कहता है नहीं करता हो फिर कहता कि अब क्या करना है, तो मैंने का कि वही करना है, जो बाबा कहता है अमरितवेला करना पड़ेगा, क्योंकि क्या है न, देखो बाबा हमें कहते हैं कि योग से विकर्म मिनाश होंगे ठीक है तो 63 जन्मों का विकर्मों का बोज है अब जब बाबा कहते हैं विकर्मों का बोज है तो विकर्मों का बोज क्या होता है विकर्मों का बोज माना हमारा जो subconscious mind है unconscious mind है उसमें बहुत सारा कच्रा भरा हुआ है उसी को विकर्मों का बोज कहते हैं अब बाबा कहते हैं वो विकर्मों का बोज इतना हो चुका है कि अगर उसको अभी विनाश नहीं किया तो आप सोचो एक कमरे में अगर कच्रा भरा हुआ है तो क्या होगा? अगर आप उसकी सफाई नहीं करेंगे तो धीरे-धीरे वो कच्रा बद्बू पैदा करेंगा, जर्म्स पैदा करेंगा और वो धीरे-धीरे सारे वायुमंडल को दूश्यित करेंगे ऐसे ही यह जो हमारे पाप कर्मों का खाता है, जो इतना सारा विकर्मों का खाता है, उसको अभी विनाश करना पड़ेगा, वो optional नहीं है, वो mandatory है और अगर विनाश नहीं करते हैं, तो क्या होता है, धीरे धीरे वो जो subconscious में था, वो धीरे धीरे हमारे conscious mind में, विचारों की तरह नहीं, भावनाओं की तरह आ रहा है कई बार ऐसा, आज मनुष्य क्या कहता है, सोच कुछ भी नहीं रहा हूं, बस low feel हो रहा है, bored feel हो रहा है, उमंग उचसा कम हो गया है, hope नहीं है, zeal enthusiasm नहीं है life में तो वो क्या है, वो सारा जो अंदर का कच्रा है, वो subconscious से conscious mind में, ऐसे feelings के रूप में आता जाता है इसलिए बाबा हमें कहते हैं, और ये न अचानक होता है, जैसे आप सोचो कि कभी कुछ जैसे घर में कोई गंदगी हो, ब्रामनों की घर में नहीं होती है लेकिन जिससे दुनिया में गंदा हो, कोई को ना, तो एकदम से एक दिन ऐसा लगता है, यहां से बदबू आने लगी है पहले नहीं आ रही थी, अब ही आने लगी है, लेकिन आ क्यों रही है, क्योंकि कई दुनों से सड रहा है बदबू तो आज आपको आ रहे हैं, लेकिन सड तो कई दिन और से रहा है ऐसे ही जो अंदर का कच्छरा है, यह ऐसा लगता है कि एक दिन हमें ऐसी फीलिंग्स आने लगी है अंदर मनुदास रहने लगा है, स्ट्रेस होने लगा है, दुख सा अंदर फील होने लगा है, चिंता या घबराहट होने लगी है लेकिन वास्तव में यह सारा विकर्मों का बोज जो है, वो बहुत ज्यादा है और अगर हम उसके बारे में कुछ नहीं करते, तो दिरे दिरे वो जो बोज है, वो इमर्ज होता जाता है आप देखो, भगवान, शिबाबा कौन है? ज्यान सागर है ना? सबसे समझतार है तो अगर भगवान परमधाम से उतर आया है, तो कोई एमर्जिंसी की तो बात होगी ना? अगर एमर्जिंसी नहीं है, तो भगवान परमधाम से क्यों उतर आएगा? जरूर है कि वो कुछ तो हमें ऐसा कहना करने की कोशिश कर रहा है, जो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टन्ट है लेकिन कई बार क्या होता है ना? क्योंकि प्रेम का सागर है, शान्ती का सागर है, तो बाबा ऐसे घंटी बजा कर, अलार्म की घंटी बजा कर नहीं कहता है ना? आजकल क्या है? हमें तो संसनी की आदत हो गई है ना? कोई भी बात सुनने की है, तो फिर उसको संसनी खेस तरीके से कहें, तो सुनाई देगी है ना? जैसे बहुत ड्रामा करके विनाश की बात बताएं, तो समझ में आएगी ऐसे कहें, विनाश आने वाला है, तयारी करो, तो समझ में नहीं आता है ना? क्योंकि अलाम बेल ना बजाओ, तो आजकल बुद्धी में बैठती नहीं है बात अब बाबा तो हमें प्यार से कह रहे हैं, लेकिन प्यार से कह रहे हैं, इसका मतलब ये थोड़ी है कि बात इंपोर्टन नहीं है बात तो बहुत important है बात तो emergency की है अब देखो जैसे अभी जैसे political situations होती हैं कई पार तो political situation जब government को समझ में आता है कि अच्छा कोई चीज अभी करनी बहुत जुरूरी है तो सरकार क्या करती है? एक order निकाल देती है न? कि इस जगे पर खाली कर दो या यहाँ आ जाओ या यह चले जाओ या यहाँ जरूरत है order निकाल देती है अब व्यक्ति क्या सोचते है? इतनी बड़ी बात होती तो हमें भी तो महसूस होता लेकिन आपको वो अंदर की सारी बात नहीं पता तो जब सरकार कहती है कि ऐसा करो तो आपको कर लेना चाहिए क्योंकि आपको वो सारी बात नहीं बता रहे क्योंकि जबरदस्ती वो जो आत्मा के अंदर घबरहाद, डर है ना एक एक क्या कहें environment कैसा बन जाएगा डर का बन जाएगा इसलिए सारी बाते ऐसे detail में नहीं बताई जाती क्योंकि हैंडल नहीं होंगी लेकिन अगर एक आत्मा समझे व्यक्ति समझे कि अच्छा गवर्मेंट के रही है तो उसको सुनना चाहिए उस बात को करना चाहिए तो करेंगे तो फाइदा होगा अब आप सोचो ऐसे ही इश्वरिय गवर्मेंट है भगवान है स्वेम परमधाम से आकर हमें कहते हैं कि रोज उठो और अमरितवेले मेरी अच्छी याद में बैठो तो बड़े प्यार से कहते हैं मीठे बच्चे मुझे याद करो हम कहते हैं अच्छा प्यार प्यार में कह रहे हैं सुनना थोड़ी है बाबा को क्या जरूरत है हमें उठके आप कोई बात कह रहे हैं, तो उसका महत्व हमें समझना है, वो कह प्यार से रहें, कह शांती से रहें, लेकिन अगर नहीं सुना, तो फिर उसके जो consequences आएंगे, वो देखने पड़ेंगे, है ना, इसलिए बाबा हमें कहते हैं, कि हर एक बच्चे को अभी realize करना पड़ेगा, क्योंकि अगर ज्ञान से realize नहीं करेंगे, तो जब पाप का खाता सामने आ जाता है, बीमारी के रूप में, कोई व्याधी के रूप में, आजकल तो मानसिक रोक के रूप में बहुत ये पाप का खाता सामने आता है, और एक बार आ जाए, तो फिर क्या करेंगे, यह ना, फ उठकर मुझे याद करो, विकर्म विनाश करो, और मैं आपको बताओ, अनुभाव से बताती हूँ, क्योंकि हम भी बाबा के बने, तो कोई पहले ही दिन से तो अमरितवेला उठके नहीं बैठने लगे न, तो हमें भी टाइम लगा, तो जब हम बाबा के बने, सुना, अमरित बहुत फरक पड़ जाएगा, कभी-कभी तो ऐसा भी सोचते थे, बहुत ओवर रेटेड है न, यह अमरितवेला, बीकेज में, रोज-रोज अमरितवेला करो, अमरितवेला करो, है न, क्या हो गया, ऐसे भी तो बाबा को याद करके ठीक ही रहते हैं, मैं तो ऐसा ही समझती पहले पहले न, कि ऐसे भी तो ठीक ही रहते हैं, मैं कौन सा किसी को गुसा करती हूँ, यह अपमान करती हूँ, ठीक ही चलती हूँ, बुद्धी भी काम करी रही है, तो अमरितवेला करके क्या करना है, लेकिन धीरे-धीरे मुझे समझ में आने लगा, क्योंकि आप तो चल है न, जैसे डेली के खाते पे चल रहे है, मुझे सुनी शक्ती भरी चल रहे है, लेकिन धीरे-धीरे समझ में आता है, कि मुझे सुनी, लेकिन वो असर नहीं हो रहा है, या वो जो खाता बनना चाहिए, वो नहीं बन रहा है, उतनी ताकत नहीं रह रही है, कहीं न कहीं लगी हैं, तो जब वो बात सुमझ में आने लगी, तो फिर मैंने अमरितवेला किया, अब अमरितवेले में क्या होता? बैठती थी पहले, तो बैठे बाबा को प्यार से याद किया, कोई ऐसे सितारे नहीं चमक रहें, कुछ अलग नहीं हो रा, लेकिन मैंने देखा, धीरे ध वो जो अमृत्वेला उठकर अपने को आत्मा निश्य कर देह से न्यारे हो, बाबा के प्यार का, सुख का, शान्ती का अनुपव किया, या अपने अंदर पवित्रता शक्ति की किरणों को समाया, तो सारे दिन वो जो अपना रियाक्टिव स्टेट थी, वो बहुत कम होती थी ऐसा लगता था जैसे, जैसे आज पाबा ने बहुत सुंदर कहा, कि जैसे कोई कमाई करता है, तो उसको नशा फील होता है, कि हाँ, किसी के पॉकेट में पैसे हो, तो चेरा भी खिला रहता है, तो ऐसे कमाई वाले की पॉकेट के पैसे, जैसे चेरे पे दिखाई देते हैं ऐसे जो आप योग की कमाई करके बैठेंगे तो आपकी सारे जो body language में वो स्थिरता वो confidence रहता है और जैसे धनवान के पास कोई लोन भी आए तो घबराता नहीं है न ऐसे आत्मा कमाई करके बैठी हो तो फिर सारे दिन में कितने भी कर्मों के हिसाब किताब आते हैं तो उसको बड़े प्यार से चुक्त करते हैं विदा करते हैं और तसलिस से रहते हैं तो धीरे धीरे वो समझ में आने लगा कि ये तो optional नहीं है ये तो mandatory है तो फिर आत्मा को ओना क्या होने लगा कि कुछ भी हो तो बाबा हमें ये बात अटेंशन दिलाते हैं आज, कि निरंतर याद की यात्रा में रहना, यही सबसे बड़ी मन्जिल है, आज दुनिया में व्यक्ति समझता है, ये स्थूल प्राप्ती करना, ये पद पोजिशन, ये बच्चे अच्छे निकल जाए, शादिया हो जाए, ये बड़ी बातें हैं, कुछ भी बड़ी बातें नहीं हैं, बाबा कहते हैं, अंत में एक ऐसा स्वम garage आएगा, जब आप जिस भी चीज को, आज महत्व देते हैंना, कि ये मेरे काम आएगी, ये मेरा asset बनेगी, वो सारी बातें दोका देदेंगी, और अंत में सिर्फ एक ह कमाई साथ चलेगी वो है ये जो निरंतर याद की यात्रा करके हमने जो स्थिती बनाई है और जो हमने संसकार बनाया है कि हम बाबा की याद में किसी भी परिस्थिती में अच्छा लडोल रह सके ये एक ही कमाई हमारे साथ रहेगी और एक समय आएगा जब सिर्फ हम नहीं सा में आएगा आप देखो कोविड जब आया था तो थोड़ी से जलक तो दुनिया को मिली थी कि यही एक कमाई है जो साथ रहती है साथ चलती है और ऐसा समय कोविड तो चलो दो वरश रहा अगर बीस वरश तक कोई ऐसी परिस्थिती चले तो आप सोचो और क्या ही साथ इसलिए बाबा कहते है सबसे बड़ी मंसल क्या है कि हम निरंतर बाबा की याद में रहें लेकिन निरंतर रहने के लिए तो हमें अभ्यास चाहिए और अभ्यास को पक्का करने के लिए क्या चाहिए देही अभिमानी स्थिती बाबा कहते है दे अभिमान में आने से बाबा क याद, बाबा की श्रीमत सब भूल जाती है, दे अभिमान में आएंगे, अभी इतना मीठा बोल रहे हैं, दे अभिमान में आएंगे, कैसे शब्द निकलेंगे, क्या टोन होगी, कुछ पता नहीं, दे अभिमान में आते हैं, तो बाबा की सारी श्रीमत भूल जाती है, बाब वाने संसकार जो हमारे अंदर है ना वो सारे देविमान के अधार से जागरित होते हैं देखो मुझे एक अभी पीछे भाई केता है कि वो भी कुमार है तो मुझे कहता कि मैंने है ना पिलकुल फिल्म देखना टीवी देखना सब छोड़ दिया था फिर अभी शुरू हो गया तो मैंने का क्यों शुरू हो गया तो कहता है वो बहुत अच्छी मेरी फेवरेट फिल्म आ गई थी तो उसको मैंने फिर वो आजकल ऐसे नहीं है ना दीदी कि खाली टीवी पर आई वो तो अभी वो ओटीटी प्लाटफॉर्म पे है तो बार-बार मुझे आता एक देख ल मैं तो खानी पारा, सोनी पारा, मेरी खाली बुद्धी उधर ही जा रहे है ना तो आप देखो ये देविमान के संसकार कैसे होते हैं जिसने व्यर्थ देखने का संसकार बनाया है वो संसकार उसको ऐसे खीचता है है ना आप देखो व्यर्थ सुनने का संसकार, व्यर्थ द जवाब देने का संसकार, आपको देअभिमान में आपने संसकार बनाए, कोई आपको एक कहे तो मैं चार कहूँ, आप चार ना कहें, तब तक तो जैसे आग लग रही है अंदर, तो क्या करें, तो चार कहें के अपना कर्मों का खाता खराब करके ही छोड़ेंगे, या देअभिमान की आदतें, जितनी भी क्रोध की बनाई है, चाहे विकार की बनाई है, कामविकार की आदतें बनाई है, लोब की बनाई होगी, तो जब तक दो थाली भर के खानी लेंगे, तब तक मन शांत नहीं होगा, अब आप सोचो कि कितना भी खा लिया, या कितना भी है वो trigger होता है, फिर वो उसी आदत से शान्त होता है, तो बार-बार आप क्या कर रहे हैं, पहले damage, फिर damage की recovery के लिए वो देअभिमान की आदत, इस प्रकार से वो cycle चलता ही चला जा रहा है, या फिर attachment, जब तक सामने वाले के साथ, पुरा लड़ जगड कर, चार-पांच दिन फिर sorry-sorry करकर, रोकर, साथ नहीं रह जाएंगे, तब तक वो देअभिमान की आदत ऐसी है, कि हाथ-पैर कापते रहेंगे, मुझे एक माता कहती थी, यूगल के साथ जगड़ा हो जाता है, तो हाथ-पैर कापते हैं, जब तक दोबारा बात नहीं हो जाती, तो ये सब क्या है, ये सब हमने आदते बनाई हैं, और इसमें क्या है, इस सारी आदतों में हमारी स्थिती, हमारे बोल, हमारे करम, सब खराब होते जाते हैं, जैसे ही वो बात होगी, वो देअभिमान ट्रिगर होगा, इसलिए बाबा कहते हैं, बहुत पुर्शार्थ करना पड़ेगा, द एक छोटी सी चीज इसमें समझनी है, देखो जैसे अभी पेट है, उसमें आप कुछ भी डालेंगे, तो उसका असर तो होता है, कोई भी चीज मुख के द्वार से पेट तक जाएगी, तो उसका असर होगा, आप जो भी मुख से खाएंगे, उसका आपकी गट हेल्थ पर य अब क्या है, व्यक्ति कहें, मैंने तो बस ये थोड़ा सा, ये थोड़ा सा, ये थोड़ा सा खाया था, लेकिन उससे तो पेट को तो असर हो रहा है, चाहे आपको याद हो या ना हो, चाहे आप गिन रहे हो या ना गिन रहे हो, अब दूसरी बात है, जब कोई बहुत समें तक ऐसा भोजन खाता रहता है, फिर क्या होता है, उसका पेट की हेल्थ कराब हो जाती है, डाइजिस्टिव सिस्टम खराब हो जाता है, फिर क्या होता है, जो चीज हेल्दी है, उसको भी डाइजिस्ट नहीं कर पाता, होता है कि नहीं, जो चीज हेल्दी है, देखो मैंने ऐ तो आप सोचँ मनुष्य की बोडी भी अगर आप उसका सम्मान नहीं करते उसको हमेशा जो अखाद्य है वो देते जाएंगे तो जो खाद्य है उसको स्विकार करने की उसको ताकत नहीं होती अब आत्मा का भी हाल कुछ ऐसा ही है आत्मा को यदि वियर्थ और विकारों में मन बुद्धी को खूब लिप्त रखेंगे यह जो इंद्रिया है आक कान नाक मुक्त वच्छा इसको अगर पुरानी दुनिया में देखना सुनना भटकना संबन संपर के ही चलता रहेगा और यह जो मन बुद्धी है यह सब इस पुरानी पतीत दुनिया में सारे दिन बिजी रहेंगे तो धिरे धिरे आत्मा की जो स्पिरिच्वल हेल्थ है वो इतनी खराब हो जाती है कि फिर उसको जो ज्ञान है वो सुनाई नहीं देगा धारण नहीं होगा है ना आप फील करते हो कभी आप बहुत व्यर्थ विस्तार में रहे तो दो बार मुर्ली सुन चुके हैं पर एक भी पॉइंट याद नहीं रहता है इतना व्यर्थ विस्तार में रहेंगे ना तो मुर्ली सुनेंगे भी पर याद नहीं रहेगी क्यों क्योंकि जैसे body की receptivity खतम हो जाती है ना ऐसे आत्मा की भी receptivity खतम हो जाती है इसलिए बाबा हमें कहते हैं परहेज बहुत जरूरी है आत्मा अगर इंद्रियों को इंद्रियों का connection आत्मा से है मन बुद्धी का connection इंद्रियों से है जो आप देखते हैं सुनते हैं संबंद संपर्क में जिस प्रकार के बोल बोलते हैं करम करते हैं वो सारे का असर कहां आ रहा है जो खाते पीते हैं वो सब का असर कहां आ रहा है आत्मा पर क्यूंकि मन बुद्धी के द्वारा ये input output device है न बोडी तो पुरानी दुनिया की vibration पुरानी दुनिया की बाते आइडियाज पुरानी दुनिया के सारे करम सब कुछ आत्मा पर लेप छेप चड़ा रहे हैं अब आप चाहे जान कर करें, अंजाने करें, लेकिन हर एक चीज जो हम सुन रहे हैं, हर एक चीज जो हम देख रहे हैं, हर एक चीज जो हम खा रहे हैं, हर संबंद में आ रहे हैं, हर बोल जो बोल रहे हैं, सब की वाइब्रेशन हैं, और वो वाइब्रेशन आत्मा को असर डा इसलिए तो आज आप देखो ये जो फोन आने के बाद ये जो mindless viewing मतलब क्या हो गया आज फोन सामने है और चल रहा है और व्यक्ति को ये भी नहीं पता हो क्या देख रहा है लेकिन वो देख रहा है अब आप चाहे जाने ना जाने लेकिन जो आप देख रहे हैं वो अंदर अ आत्मा की उसको डैमेज कर रहा है हर शब्द हर द्रिश्य हर संबन संपर्क हर कर्म चाहे हम बोल रहे हैं सुन रहे हैं जो भी कर रहे हैं वो साब आत्मा को असर डाल रहा है और उसकी purity को खतम कर रहा है और जैसे जैसे purity खतम होती है आत्मा के अंदर पवित्र ज्ञान सुन कर धारण करने की या परमपिता परमात्मा की याद में रहने की जो केपैसिटी है वो खतम होती जाती है इसलिए तो आप देखो मैं ऐसा नोटिस करती हूँ ऐसे भी भाईबेने हैं जो पांच, छे, दस वर्षों से ज्ञान में चल रहे हैं अब ऐसा तो नहीं है कि मुरली नहीं सुनी है या कुछ मुरली भी सुन रहे हैं, क्लास में भी आ रहे हैं सब कुछ कर रहे हैं लेकिन छोटी छोटी बातें भी अभी तक समझ में नहीं आई है कहो कि सृष्टी चक्र समझा दो, नहीं समझा सकेंगे सीड़ी का चित्र समझा तो नहीं समझा सकेंगे आत्मा के साथ गुण भी ठीक से याद नहीं रहते हैं या कोई और बात पूछो तो पता नहीं रहता क्यों सारी दुनिया की बातें आपको याद रहती है ये वाली बात धारण क्यों नहीं होती या questions भी जो हैं मोह के उपर या विकार के उपर आज भी question उठते हैं क्यों उठते हैं धारणा क्यों नहीं होती ग्यान की क्योंकि ये जो आत्मा है वो इतनी पतीत बन रही है और अभी भी पतीत पना छूटा नहीं है परहेज नहीं कर रहे हैं अभी भी दोनों चल रहा हैं अभी भी ज्यान भी सुन रहे हैं और इधर का भी सारा जो विकारी दुनिया के साथ लेन दिन भी पूरा चल रहा है आज बाबा ने कहा ना कि अगर भ्रमचरिय में नहीं रहते तो फिर ज्यान की धारणा नहीं होती लेकिन देखो बाबा जब मुर्ली चला रहे थे उस समय पर तो ब्रह्मचर्य में सिर्फ कामविकार की बात है लेकिन आज तो दुनिया के पतीतपना नेक्स्ट लेवल पे है आप सोचो हम भी जब छोटे थे तो एक विकारी चित्र हमें कब दिखता होगा साल में एक बार कभी कोई विकारी चित्र देख लेते होंगे आज तो जब से ये फोन आया और इंटरनेट शुरू हुआ है तब से तो बुद्धी को, मन को, इंद्रियों को दुशित करने की सामगरी ऐसे फ्री हो गई और ये जो फ्री सब कुछ जो ये content चलता है तो आप सोचो कि आज हमारा जो ब्रह्मचर्य है वो क्या है सिर्फ इंद्रियों की सिर्फ ये थोड़ी है कि विकार में गए लेकिन बाकी भी तो आप देखो ना मन बुद्धी का क्या हाल हो गया है आज तो बाबा हमें कहते कि ये जो मन बुद्धी का हाल है आज, ऐसे में ज्ञान की धारणा कहा होगी, ज्ञान सुनते भी हैं, तो भी ज्ञान की अधार से संकल्प चले, वृत्ती बने, करम हो, हम ज्ञान स्वरूप बने, या हमारे जीवन में, हर अंग में पवित्रता की हो, वो कितना मुश्किल हो गया, मुझे याद है, हम बहुत सालों पहले, I think 6-7 वरश, या 8 वरश पहले की बात होगी, तो एक बड़ी डिगनिटरी थी, उनको हम मधूबन लेकर गए थे, तो उस समय पर विमेन, ये जो वाइलेंस अगेंस्ट विमेन है न, ये जो मॉलेस् की बाते हो रही थी, कि इस प्रकार की जो घटनाई होती है, मॉलेस्टेशन की, वो क्यों होती है, और उसका कारण क्या है, तो वो 8 वरश पहले, वो जो बहन थी, वो दुनिया की अनुभवी, जो दुनिया के हिसाब से बता रही थी, कि आजकल व्यक्ति चाहता है, तो 10 बुद्धी दूशित होती है, तो फिर जो बुद्धी दूशित होगी, वो कर्मों में तो आएगी, है न, तो आप सोचो, मुझे याद है, आट वरश पहले मैं उस कॉन्फरेंस में जब बैठी थी, तो मैं सोच रही थी, कि एक आत्मा, एक चीज देखती है, तो उसकी सुना था, तो मुझे एक realization सी हुई, कि सच में ये बातें कितनी बड़ी है, लेकिन आप सोचो, उस समय तो आपको 10 रुपे देने पड़ते थे, आज तो 10 रुपे भी नहीं देने पड़ते, आज तो free में, आज तो हर जगह पर free, और वो भी 10 रुपे देखकर आप एक research कहती है, कि जितना internet पर गंदगी consume होती है, उतना कुछ भी consume नहीं होता, तो आप विचार करो, कि आज मनुष्य की हालत कैसी हो गई है, और ये जो ब्रह्मचरे की बात है, जो बाबा करते है मुरली में, आज वो सिर्फ इंद्रियों की बात नहीं है, कि कोई काम विकार में physically गया, वो बात है ही नहीं, आज तो आत्मा की जो सारे दिन ये constant देखना, सुनना, सारे दिन ये जो पुरानी दुनिया के साथ हमारी engagement है, ये हमारी बुद्धी को इतना पती, इतना ब्रश्ट कर देती है, कि वो आत्मा, जब ज्ञान सुनती है, तो ज्ञान ऐसे यहां दर last, जो आत्मा है last में आएंगी, वो last so fast so first जा सकती है, या फिर वो last में आई तो last में ही रह सकती है, तो अगर इस समय पर आप सोचो एक तरफ जैसे exam होते हैं, तो कहते हैं ना paper tough है, तो competition कम है, अगर आप अच्छा पड़े हैं, तो paper tough है, तो competition कम है, और आप अच्छा अच्छा पढ़ें, तो बहुत अच्छा नंबर ले सकते हैं, और पेपर इजी है, तो कॉम्पेटिशन ज्यादा है, तो इस समय पेपर टफ है, लेकिन कॉम्पेटिशन भी इजी है, क्योंकि अगर इस समय पर हम थोड़ा एटेंशन दें, और हम अपनी जीवन को मर्यादा मे चलाएं, हम अपनी इंद्रियों को थोड़ा साधे, और हम बाबा ने जो हमें दिन चरिया दी है, सुबे योग की, मुरली और फिर मुरली का रिविशन, मन्थन, सिर्फ क्लास तो एटेंड करते हैं, पर बाकी भी सारे दिन, हमारे बुद्धी में, आज सार में क्या कहा, आ आज क्या क्या पॉइंट्स थी मुरली में, आज वर्दान में क्या कहा, उसके उपर कुछ न कुछ हम चिंतन मंथन करते रहें, और कर्म योगी बनकर चलें, बेहद की दृष्टी वृत्ती के साथ, अगर हम सारे दिन चलें, तो आज हमारे लिए मन्जिल बहुत इजी भी ह तो बाबा इसलिए हमें केते हैं कि अन्त में आते हैं, तो last so fast भी जा सकते हैं, या fail भी हो सकते हैं, अब आप देखो आज बाबा ने बहुत अच्छी हमें एक बात कही, बेहद की वृत्ती, है ना, बेहद की वृत्ती रखो, जैसे बाबा कहते हैं कि भले, हम बच्चे जो हैं, रहते तो हद में हैं, रहते तो हद में हैं, एक शरीर में, एक घर में, एक नौकरी करते हैं, चार बच्चों को समालते हैं, यह चार आत्माओं के निमित रहते हैं, तो यह हद में रहते हैं, लेकिन हमारी वृत्ति अगर सदा बेहद की है, भोजन बना रहे हैं, तो यह सोचना है बस चार लोगों का भोजन बना रहे हैं नहीं सारे विश्व का पेट भर रहा है न अनपुर्णा हो न आप तो अनपुर्णा भोजन बनाएगी तो सारे विश्व का पेट भरेगा तो संकल्प के साथ भोजन बना रहे हैं याद में बैठे हैं तो कोई हद का विश्व को वाइब्रेशन दे रहे हैं, कोई भी करम कर रहे हैं, एक संकल्प रच रहे हैं, कल्यान का संकल्प, सारे विश्व के आत्माओं के प्रति रच रहे हैं, तो बाबा कहते हैं, अगर सारे दिन हमारी जो वृत्ती है, वो हद की नहीं, बेहद की रहती हैं, जैसे बा तो यह बात कहां कि वृत्ती की जैसे आभी आप देखो क्लास हम कराती हैं तो अभी क्लास करा रहे हैं जूम पर लेकिन सोच क्या रहे हैं कि सारी दुनिया में कोई भी सुनेगा ना यूट्यूब पर तो उसको भी relevant होना चाहिए तो वृत्ती बेहद की रखते हैं तो फिर व करा रहे हैं मुझे याद है जब हमने सेवा शुरू की तो उस समय पर मैं और संतोज भाई थे और तो कोई था नहीं तो उस समय पर कोई आता भी नहीं था सेंटर पर क्योंकि नया-nyया सेवा थी तो पहले तो टाइम लगता है ना जमने में तो हम क्या करते थे ऐसे पूरी क कोरसी लगाई हुई थी तो जितनी कुरसी ह通 आ मानो उस समय पर छोटा हॉल था तो उस में पंदा कुरसी आ सकती है तो पंदरा कुरसी प्रॉपर सजाते थे सुबेसाफ सफाई करते थे और फिर एक कुरसी पर सामने भाई बैटे मैं बैठी मुर्ली सुना नहीं या रिवर वो मुरली सुना है मैं बैठी और सुनाते फूल आवाज में थे ऐसे जैसे की पूरी क्लास हो रही तो उस प्रकार से वो अहवान किया तो फिर धीरे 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 वो वृद्धी हुई तो बाबा इसलिए कहते हैं कि कोई भी कारे करते हो करोगे हद में लेकिन वृद्धी वृद्धी रखते हुए हर संकल्प, हर बोल, हर करम करते जाएंगे न तो उस बेहत की वृद्धी से बेहत की स्रिष्टी, सेवा की रचती जाते हैं तो बाबा इसलिए हमें कहते हैं एक तो हमें विकारी दुनिया से बहुत परेस करना पड़ेगा पूरी प्योरिटी का ध अर अंग से, जीवन के हर धन के कणे से पवित्र रहे, ऐसे हमें पवित्र बनना है और पवित्रता के साथ-साथ बाबा की जो दिन चरिया है, याद की, मुरली की हर चीज़ पर कमाई पर अटेंशन देना है और वृत्ती को बेहत का रख कर चलना है अच्छा, ओम शान्ति